जापान एक दो कदम नहीं बल्कि सौ कदम आगे है। विश्व में इसकी एडवांस टेक्नोलॉजी और एक विशेष जीवन शैली के लिए दुनिया भर में जापान अपनी एक अलग पहचान रखता है। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं जापान की टेक्नोलॉजी के बारे में, तो वीडियो में बने रहिएगा। नंबर एक, ज़्यादातर देशों में हर गलियों का अपना एक नाम होता है, लेकिन जापान में ऐसा नहीं है। जापान में गलियों को ब्लॉक नंबर के ज़रिए पहचाना जाता है। नंबर दो, जापान एक ऐसा देश है जहां 20 सेकंड की देरी भी मंजूर नहीं की जाती है। वर्ष 2017 में जापानी रेलवे को महज 20 सेकंड की देरी के लिए लोगों से आधिकारिक तौर पर माफ़ी मांगनी पड़ी थी। यह देश को लेकर लेकर बहुत ज़्यादा प्रतिबद्ध है। यहाँ की सबसे फास्ट ट्रेन शिंकनसेन डिलीट होने का रिकॉर्ड सिर्फ आधे मिनट का है। अगर इस इस देश में एक घंटे की देरी हो गई तो अगले दिन अखबारों की हेडलाइन बन जाती है। नंबर तीन, जापान में साफ़ सफाई के ऊपर बेहद ध्यान रखा जाता है। यहाँ बच्चों को पहली क्लास से ही साफ़ सफाई के बारे में सिखाया जाता है। इन्हें अपने क्लास की रूम की सफाई करनी पड़ती है। बच्चों को एक साथ मिलजुल कर रहना पड़ता है और अपना खाना भी बांट कर खाना होता है। जापान के में बच्चों को टॉयलेट में साफ़ सफाई करना सिखाया जाता है। नंबर चार, ज़्यादातर देशों में वेंडिंग मशीन का इस्तेमाल स्नैक्स और कोल्ड ड्रिंक के लिए किया जाता है। इनकी संख्या भी सीमित होती है, लेकिन दुनिया भर में जापान में सबसे ज़्यादा वेंडिंग मशीन है। यहाँ लगभग हर तेईस लोगों के लिए एक मशीन है। जगह की कमी होने की वजह से रिटेल शॉप्स खोलने में पैसे इन्वेस्ट करने से बेहतर यहाँ वेंडिंग मशीन लगाई जाती है। नंबर पाँच, एडवांस टेक्नोलॉजी के ज़माने में लिफ्टमैन बहुत कम देखने को मिलते हैं, लेकिन जापान में आज भी लिफ्टमैन या लेफ्ट गर्ल सेवा के लिए मौजूद है। जापान में डिपार्टमेंट स्टोर और होटल लिफ्ट को मैनेज करने के लिए भी अलग से लोग मौजूद रहते हैं। नंबर छः, अक्सर कर्मचारियों को ऑफिस में सोने पर अपनी नौकरी तक हाथ से धोना पड़ती है, लेकिन जापान में ऐसा नहीं है। यहाँ ऑफिस में सोने वालों को मेहनती आदमी समझा जाता है। बिजनेस कल्चर में काम करने के दौरान सोने की अनुमति मिलती है, जिसे उन्होंने इनेमुरी नाम दिया हुआ है। नंबर सात, अक्सर जंगलों को पर्यटन स्थल के रूप में देखा जाता है, लेकिन जापान में एक जंगल है जहाँ जो काफ़ी डरावना माना जाता है। इस जंगल में लोग सिर्फ आत्महत्या करने के लिए जाते हैं। यहाँ का ओकिगाहारा फॉरेस्ट सुसाइड फॉरेस्ट के नाम से मशहूर है। इस जंगल में हर साल लगभग सौ लोग आत्महत्या करते हैं। नंबर आठ, एडवांस टेक्नोलॉजी और अजीबोगरीब आविष्कारों के लिए जापान हमेशा ही फेमस रहा है। वर्ष उन्नीस सौ नवासी में जापान ने कैप्सूल होटल लॉन्च किया था। इस होटल में छोटे छोटे कमरे बनाए गए हैं जिसमें सिर्फ एक ही आदमी सो सकता है। नंबर नौ, अक्सर लोग सीधे और सेट दांतों के शौकीन होते हैं, लेकिन इसके विपरीत जापान में दांतों का अलग ही फैशन है। एक छोटी सी सर्जरी करवाकर लड़कियाँ अपने दांत बदलवा रही है। कॉस्मेटिक सर्जरी के जरिए दांतों पर मीनिंग जोड़कर अपने दांतों को वैम्पायर की तरह दिखाने का अलग ही फैशन चल रहा है। नंबर दस, लाखों लोगों की संख्या को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए मेट्रो का इस्तेमाल किया जाता है। इतनी संख्या में सफ़र कर रहे लोगों की भीड़ को ट्रेन में एडजस्ट करने के लिए एक पुशर रखे जाते हैं। नंबर ग्यारह, लोगों का अकेलापन दूर करने के लिए तकिए का इस्तेमाल किया जाता है। इन तकियों की खास बात यह होती है कि इसमें अलार्म क्लॉक की तरह वाइब्रेटर हो, लगा होता है, जो सुबह होते ही वाइब्रेट होकर आपको उठा देता है। नंबर बारह, जापान में बच्चों को खेलने के लिए साफ़ ज़मीन का होना बेहद ज़रूरी है। जापान में चालीस डॉलर में आपके बेबी को मॉप में बदल दिया जाता है। दरअसल बेबी मॉप बच्चों को पहना दिया जाता है, जिससे वे रेंगते रेंगते खेलने के साथ साथ फर्श की सफाई भी कर देते हैं। इससे बच्चों का खेलना भी हो जाता है और फर्श की सफाई भी हो जाती है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं, और आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।